हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो एक स्टूडेंट चार चार जगह Selections ले लेता है और एक स्टूडेंट एक भी जगह Selection नहीं ले पाता। ऐसी कौन सी गलती कर रहे हो आप लोग जिसकी वजह से आप लोग Selection तक नहीं पहुंच पाते हो? कभी आप एक मार्क्स से रह जाते हो, कभी आप दो मार्क्स से रह जाते हो, तो कोई ना कोई गलती तो कर ही रहे होगे। और ऐसे क्या अच्छा ही कर रहा है वो बच्चा जो कभी कट ऑफ से दस नंबर ज्यादा लेके आता है, कभी वो पांच नंबर ज्यादा लेके आता है और हमेशा Selection ले लेता है यहां भी और वहां भी, और वो भी बहुत कम पढ़ के। तो गाइज आज हम उसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपका Selection नहीं हो पाता है तो कौन सी आप गलतियां कर रहे हो। और गलती सिर्फ आपकी नहीं है, आपको पढ़ाने वालों की भी गलती है। इस चीज को एक्सेप्ट करना पड़ेगा आप लोगों को। और जब तक आप अपनी गलतियों को एक्सेप्ट नहीं करोगे, आज से सिर्फ 43 डेज बचे हैं ALP के एग्जाम में और 57 डेज बचे हैं आप लोगों के technician के एग्जाम में। अगर आप अपनी गलतियों को एक्सेप्ट नहीं करोगे तो निश्चित तौर से आप आगे बढ़ने के हकदार नहीं है और आगे बढ़ भी नहीं पाओगे, क्योंकि जो इंसान अपनी गलतियों को एक्सेप्ट नहीं करता है वो इंसान आगे नहीं बढ़ता है। तो सबसे बड़ी गलती तो हमारे पढ़ाने वाले ही कर रहे हैं और वो मैं बताऊंगा कैसे, लेकिन कुछ पॉइंट्स मैं लिख के लाया हूं। सबसे पहले पॉइंट पे हम बात करते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो सिर्फ नए कंटेंट की खोज में लगे रहते हैं। उन लोगों को नई किताबें पढ़नी है, आज ये किताब पढ़नी है, कल को वो किताब पढ़नी है, उन्हें नए नोट्स पढ़ने हैं, उन्हें नई टेस्ट सीरीज लगानी है। लेकिन जो उनके पास, जो उन्होंने दो साल की मेहनत से, एक साल की मेहनत से नोट्स बनाए थे, अगर वो आपके नोट्स सही टीचर से या सही तरीके से बने हुए थे, आप उन नोट्स को कतई ना छोड़ें। रिवीजन के दम पे ही Selection होता है। Revision is equal to selection. आप ये बात समझ लीजिए। यहां पे मैं कुछ पॉइंट्स लिख के लाया हूं, बेहतरीन पॉइंट्स, और उन पॉइंट्स में अगर आप लोगों को फॉलो कर लिया उन पॉइंट्स को, तो आपकी सफलता निश्चित है। जो आप एक नंबर से, दो नंबर से, चार नंबर से रह रहे थे या जो गलतियां कर रहे थे, उन गलतियों को करने से आप लोग बच जाओगे। अभी आप लोगों को लग रहा होगा कि ये बकवास कर रहे हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों से ये कहना चाहूंगा कि जो आपने अभी तक तैयार किया है अपने नोट्स, वो आपकी एक साल की, दो साल की मेहनत है। तो नई नई चीजों के चक्कर में अपनी उस एक से दो साल की मेहनत को बिल्कुल भी बर्बाद ना होने दें। अगर कोई चैप्टर है, जैसे मैंने टारगेट भी दिया और आपको वो चैप्टर कंप्लीट करना है, तो आप फालतू की वीडियोस देखने में अपना टाइम वेस्ट ना करें, अपने नोट्स उठाएं और उससे कॉन्सेप्ट का रिवीजन करने के बाद अपने प्रीवियस ईयर देखें। बस इससे आप लोगों का काम हो जाएगा। फालतू की चीजों के चक्कर में बिल्कुल भी ना पड़े। जो ये लड़के नए नए चीजों को ढूंढते रहते हैं, हमारे भी बैच में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कहते हैं भैया कुछ नया दो। अब ये नया कहां से दें, जब एग्जाम वही है, सिलेबस वही है, तो क्या मैं फालतू के क्वेश्चंस करवाने लग जाऊं? इतना टाइम हमारे पास नहीं है कि हम लोग आपको डिफिकल्ट और जहर टाइप के क्वेश्चंस में आपका टाइम जाया करें, क्योंकि ये जहर टाइप के जो क्वेश्चंस हैं या डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं, ये आपके एग्जाम में पांच से दस परसेंट का वेटेज रखते हैं और इन पांच से दस परसेंट को मैक्सिमम टॉपर्स छोड़ते हैं। ये सबको पता है कि जो बहुत डिफिकल्ट या बड़ा क्वेश्चन आता है उसको टॉपर पहले स्किप करके आगे निकल जाता है। एक घंटे में 75 क्वेश्चंस करने हैं आप लोगों को और उधर 90 मिनट में 100 क्वेश्चंस करने हैं technician के अंदर। अब अगर एक घंटे में 75 क्वेश्चंस करने हैं तो क्या आप इतना बड़ा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे? अगर क्वेश्चन आ भी गया तो आप नहीं कर पाओगे क्योंकि आपके पास टाइम नहीं होगा। इसलिए मैं कहता हूं कि इन 10% क्वेश्चंस के चक्कर में अपना टाइम वेस्ट मत करो। बहुत सारे टीचर्स इस टाइप की चीजें कराते हैं, टेस्ट सीरीज के अंदर भी अनयूजुअल क्वेश्चंस डाले जाते हैं जिसमें बच्चा फंस जाता है और उसका मोरल डाउन हो जाता है। वो हमेशा अपने आप को डिमोटिवेटेड फील कराता है कि यार मेरे तो मार्क्स आते नहीं, मेरा क्या होगा, पिछली बार तो इतनी कट ऑफ गई है, मेरा तो कुछ भी नहीं हो रखा है, मेरे तो यहाँ पे कम मार्क्स आ रहे हैं। जबकि आपको रियलिटी पता होना चाहिए कि वो पढ़ा कुछ और रहे होते हैं, टेस्ट सीरीज में कुछ और डाल रहे होते हैं, तो आप लोगों का मोरल डाउन हो जाता है। वो आपको नहीं करना है क्योंकि आपका सीबीटी वन, ALP सीबीटी वन बहुत ज्यादा डिफिकल्ट एग्जाम नहीं आने वाला है, बहुत आसान लेवल का एग्जाम आएगा। साइंस अच्छी खासी लेवल की आएगी, वो उसी तरीके से हम लोग करवा रहे हैं। बात कर लेते हैं जेई प्री की, तो वो भी बहुत आसान आएगा, लेकिन technician के पेपर का लेवल अच्छा खासा रहेगा, स्पेशली साइंस का लेवल बहुत अच्छा रहेगा, तो उसके बारे में भी हम लोग बताएंगे। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे मैं पहले बात कर लेता हूं, ये वाला जो टॉपिक है, टीचर्स के द्वारा बेस्ट कंटेंट को सजेस्ट ना करके सिर्फ अपने टीचर से सिलेबस को कंप्लीट करवाने पर जोर देना। ये जो टॉपिक है ना, मैं आप लोगों को बता रहा हूं, आज के टाइम में सफलता ना मिलने का सबसे बड़ा कारण यही है। क्या बहुत सारे टीचर्स क्या करते हैं कि आपको पता है कि कोर्स लॉन्च है, अब वो अपने आप में बेस्ट है। मैं कह रहा हूं कि कोई साइंस के टीचर हैं या कोई मैथ्स के टीचर हैं, वो अपने आप में बहुत बेस्ट हैं, लेकिन क्या आप उम्मीद कर रहे हो कि जब उन्होंने बैच लॉन्च किया तो उन्होंने अपनी टीम से रीजनिंग पढ़वाने को बोला, अपनी टीम से ही जीके पढ़ने को बोला और अपनी ही टीम से मैथ्स पढ़ने को बोला। साइंस में तो वो खुद एक्सपर्ट्स हैं या मैथ में तो वो खुद एक्सपर्ट हैं। मैं मानता हूं मैथ्स और साइंस वो बहुत अच्छी पढ़ा रहे होंगे, लेकिन क्या इस बात की पॉसिबिलिटी नहीं है कि उनका जो जीके का टेबल, जीके का टीचर है वो उस लेवल का ना हो जिस लेवल के कंटेंट की आपको जरूरत है। और मैं आप लोगों से कहूं, मुझ उस टीचर को भी पता है कि यूट्यूब के ऊपर इससे बेस्ट जो मेरी फैकल्टी है, इससे बेस्ट कंटेंट अवेलेबल है, लेकिन क्योंकि वो बैच लॉन्च है वो ये बात बोल नहीं सकते हैं। आज तक क्या किसी टीचर ने आप लोगों को ये कहा कि बेटा ये देखो नोबेल प्राइज की वीडियो है, हमारी जो फैकल्टी है या मैं जो हूं, मैं इतनी जल्दी में इस पे ट्रिक नहीं बना पाऊंगा क्योंकि इसकी ट्रिक बनाना मेरे लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। एक टीचर ने एक हफ्ते की मेहनत से इसको 10 मिनट में याद करके दिखा दिया है, ये ट्रिक है, आप इस वीडियो से कर लो, आपका बेनिफिट हो जाएगा। लेकिन वो ये करने की जगह करते क्या है, देखो ये फिजिक्स के नोबेल प्राइज इसे इसे मिला, केमिस्ट्री का इसे इसे मिला, बायो का इसे मिला, क्या आपको वो चीज याद हो जाएगी? नहीं होने वाली है। और ये सिर्फ एक टॉपिक नहीं है, सारे टॉपिक्स की बात बता रहा हूं। तो एक टीचर का कर्तव्य ये बनता है कि जो उसके पास बेस्ट है वो अपना बेस्ट दे, और जो उसके पास नहीं है और उसको पता है कि ये चीज बेस्ट है तो वो उस चीज को सजेस्ट करे आप लोगों को। और अगर वो सजेस्ट नहीं करता है तो आप लोगों के अंदर इतनी क्षमता होनी चाहिए कि क्या बेस्ट है मैं पहचानूं। अगर मेरे कोर्स, मैंने भले ही कोर्स परचेज कर लिया है, लेकिन मेरे कोर्स के अंदर उस लेवल की चीज नहीं चल रही है जो ऑलरेडी बाहर अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप बाहर से करें उस चीज को ही।
आप सिर्फ कोर्स के चक्कर में ना पड़े रहें, क्योंकि ऐसा कई बार मैंने देखा है कि सिर्फ बच्चे एक ट्रैप में फंस जाते हैं। उनके पास एक जाल हो जाता है कि यार मैंने कोर्स ले लिया है, अब तो मुझे इससे ही पढ़ना। अरे क्यों पढ़ना है तुझे इससे भाई, ये बता। तूने कोर्स ले लिया है, तुझे साइंस अच्छी लग रही है, तू साइंस पढ़। अगर तेरे को मैथ्स इसका अच्छा नहीं लग रहा है, तुझे लग रहा है कि रेलवे के ये टीचर हैं मैथ्स बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, मैं तो इनसे पढ़ना चाहता हूं, तो उनसे पढ़ना। यूट्यूब पे बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर्स अवेलेबल हैं। अगर तेरे को लगता है कि परसेंटेज लेक्चर पूरे यूट्यूब पे राकेश यादव सर ने अच्छा करा रखा है, तो तू राकेश यादव सर से करना। क्यों अपने टीचर के पीछे पड़ा हुआ है जब उसका लेवल ही नहीं है उस हिसाब का जिस हिसाब से तुझे कंटेंट चाहिए। तो तो गाइज आपको अपने कोर्स में से चीजों को निकालना आना चाहिए, फालतू की चीजें नहीं। लेकिन हमारे पास ये बाउंडेशन नहीं है, हम इस तरीके की चीजें नहीं कराते हैं। तो बेस्ट कंटेंट का सजेशन जिस इंसान को करना चाहिए वो इंसान नहीं करता है, क्योंकि वो खुद अपने बैच के टीचर से पढ़वा रहा होता है, और वो जो बैच का टीचर पढ़ा रहा है वो भी इसलिए नहीं करता है क्योंकि उसकी बेइज्जती हो जाएगी। तो अब नुकसान किसका हुआ? जो चीज आपको 10 मिनट में याद हो सकती थी वो भी ट्रिक से, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है नोबेल प्राइज, वो चीज आपने एक घंटे में पढ़ी और उसके बाद भी आपको याद नहीं हुई, क्योंकि आपके पास एक तरीका नहीं था। हर चीज का देखो एक तरीका होता है। अगर माउंट एवरेस्ट भी चढ़ना है और खुद से चढ़ने की कोशिश करोगे तो चढ़ नहीं पाओगे, लेकिन वहां पे शेरपा रहते हैं, वो बताते हैं, हेल्प करते हैं, तो आप माउंट एवरेस्ट भी चढ़ पाते हैं। तो हर चीज का एक तरीका होता है। तो अगर किसी आदमी की एक हफ्ते की मेहनत आपको 10 मिनट में मिल जा रही है, तो मेरा हक बनता है एज अ गाइडर कि मैं आपको वो मेहनत प्रोवाइड करवाऊं, ना कि मैं कहूं कि लो मुझसे करो ये नोबेल प्राइज, मैं ही कराऊंगा तुम्हें। अगर सारी चीजें कोई भी टीचर खुद से कराने की कोशिश करेगा तो वो बच्चों को गलत जगह लेके जा रहा है, गलत डायरेक्शन में लेके जा रहा है। और आप इस बात को समझ लीजिए, जो भी इंसान आपको सही चीजें बता रहा है, जो चीज, अब एक बात आई, मैंने कहा ना, उसने खुद ने तो पढ़ाया नोबेल प्राइज, लेकिन उसने वो 10 मिनट की वीडियो सजेस्ट नहीं करी जबकि उसको पता था कि यार ये कंटेंट बहुत बेहतरीन है, और वो उसका पूरी तरीके से कॉपी पेस्ट कर नहीं सकता है, क्योंकि करेगा तो फिर कॉपीराइट वाला सीन है। इसलिए वो आपको बेस्ट चीज नहीं प्रोवाइड कराते हैं, चाह के भी। वो चाहते हैं मन से कि आपको बेस्ट दे दें, लेकिन दे नहीं सकते क्योंकि उसमें उनकी खुद की बेइज्जती है, और वो खुद नहीं कराएंगे, दूसरे की वीडियो देंगे तो उनको इस चीज का भी रहता है कि इसके यूट्यूब चैनल पे वो बच्चा जाके सब्सक्राइब कर लेगा। लेकिन मेरे साथ ऐसी चीज नहीं है, मैं आपको सिर्फ वही चीज सजेस्ट करता हूं जो आपके लिए बेस्ट है। गाइज एक बात इंपॉर्टेंट हो गई, तो टीचर्स के द्वारा बेस्ट कंटेंट को छोड़कर फालतू की चीजों को सजेस्ट करना या अपने टीचर्स के द्वारा ही कंप्लीट करवाए जाने पर जोर देना। उनसे पूछ के देखो, सर मैं मैथ्स कहां से करूं, हमारी फैकल्टी है तो इससे कर ले, रीजनिंग कहां से करूं, हमारी फैकल्टी है तो कोर्स में से करो। जबकि उनको खुद को पता है कि उससे बेस्ट कंटेंट तो ऑलरेडी बाहर पड़ा हुआ है, उससे बेस्ट कंटेंट। अरे एक एक चैप्टर के अगर आप 20-20 लेक्चर्स, 50-50 लेक्चर्स देखोगे तो क्या आप एग्जाम निकाल पाओगे? क्या इतना टाइम है? मैंने ऐसे ऐसे बैचेस देखे हैं, बैच में उन्होंने फिजिक्स वाला टीचर अलग रख दिया है, बायो वाला अलग रख दिया है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री। और बच्चा ये सोच के पढ़ रहा है, क्योंकि बच्चा तो नया है, उसको पता है नहीं कि हिस्ट्री की इतनी वेटेज नहीं है, इकोनॉमिक्स की इतनी वेटेज नहीं है, मुझे इकोनॉमिक्स पढ़ने की जरूरत नहीं है, ज्योग्राफी पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो पढ़ूंगा ज्यादा तो भी, और स्टैटिक जी के उधर से पढ़ लूंगा, करंट जी के पढ़ लूंगा तो मेरा काम हो जाएगा। लेकिन नए नमूने बच्चे और टीचर्स क्या है, क्योंकि वही टीचर्स एसएससी जीडी के बैच में पढ़ा रहा होता है, वही टीचर बिहार में पढ़ा रहा होता है, वही टीचर, तो उन्होंने तो टीचर को हायर किया हुआ है एक लाख रुपए में। अब वो एक लाख रुपए में उनसे चार जगह पढ़वाते हैं, तो टीचर आता है वही नोट्स उठा के इधर भी पढ़ाता है, वही नोट्स उठा के उधर भी पढ़ाता है, तो दिक्कत आप लोगों के साथ होती है। आप लोग उतना ही वेटेज ज्योग्राफी को देना शुरू कर देते हो जितना फिजिक्स को दे रहे हो, फिर आपके पास टाइम नहीं बचता है और आप अनयूजुअल कंटेंट में फंसे रह जाते हो, जिसकी वजह से सिलेक्शन नहीं होता है। तो सबसे बड़ा कारण जो है सिलेक्शन ना होने का वो यही है। दूसरा जो मोस्ट इंपोर्टेंट कारण है वो यही कि आप डिफिकल्ट क्वेश्चंस जिनका एग्जाम में टेन परसेंट से भी कम रोल होता है उनके चक्कर में फंसे रहते हो, इस वजह से आपके SELECTIONS नहीं होते हो। हमेशा फ्री के कंटेंट के चक्कर में पड़े रहना और अपने कीमती समय को बर्बाद करना। कुछ लोग हैं जो सौ दो सौ रुपए के कोर्सेज में भी फ्री फ्री फ्री, अरे यूट्यूब पे पचास कोर्स फ्री चल रहे हैं, आप क्यों नहीं पढ़ रहे फ्री जाके? क्योंकि मेरे को पता है वो आज यहां कमेंट कर रहा है फ्री, जब यहां फ्री हो जाएगा तो कल को दूसरी जगह जाके करेगा फ्री। उसको पढ़ना कहीं नहीं है। जो पढ़ने वाला बच्चा है वो एक दिन की दिहाड़ी करके भी पढ़ सकता है, एक दिन की दिहाड़ी। अरे तीन सौ रुपए तो मजदूरी भी मिल रही होगी, फीस ही दो सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे रुपए होती है आजकल। अरे एक प्राइमरी का बच्चा भी सात सौ रुपए देता है। आप जिससे आपका करियर बढ़ने वाला है, जिससे आप साठ सत्तर हजार रुपए की सैलरी उठाने वाले हैं, उस चीज के लिए आप दो सौ निन्यानवे रुपए, सौ रुपए, पचास रुपए खर्च नहीं करना चाहते। आप बताइए आप अपने करियर के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? अगर आपको अभी भी ये बात समझ नहीं आ रही, अरे एक गर्लफ्रेंड के साथ जाते हो ना एक ट्रिप पे, तो पांच सौ रुपए मिनिमम खर्चा होता होगा पेट्रोल का, पिज्जा का, दुनिया भर की चीजों का। लेकिन आप अपनी पढ़ाई पे खर्चा नहीं करना चाहते हैं। और मैं लिख के दे सकता हूं, यही जिनके साथ तुम घूम रहे हो, दोस्त हो, गर्लफ्रेंड हो, यही सब छोड़ के भाग जाएंगे जिस दिन तुम्हारी जॉब नहीं लगी। थोड़े दिन साथ है, उसके बाद आप लोगों को पता चल जाएगा। अभी माँ बाप खिला रहे हैं ना, जब माँ बाप भी खिलाना बंद कर देंगे, जब तुम्हारी खुद की फैमिली होगी, कब तक रहेंगे माँ बाप? मेहनत तो तुम्हें करनी पड़ेगी, ये मत सोचना तुम कि सिलेक्शन हो जाएंगे ऐसे।
तो हमेशा फ्री के कंटेंट में अगर पड़े रहोगे तो जिंदगी भर बर्बाद हो जाएगी। बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोगों की टारगेट क्लासेस कल से ही स्टार्ट हुई हैं। अगर आप चाहो तो अपनी टारगेट क्लासेस, ये जो टारगेट क्लासेस हैं, ये तीनों एग्जाम को पूरी तरीके से फोकस करते हुए आप लोगों की ये सिलेबस है और ये क्लासेस आप लोगों की स्टार्ट हुई हैं। अगर आप चाहो तो एकदम बेहतरीन कंटेंट एक ही प्लेटफॉर्म पे, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ JOIN करिए, बाकी सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है। और अभी स्टार्ट हुआ है, बाद में लेट हो गए तो फिर बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। अभी तो स्टार्ट हुआ है, आप चाहें तो JOIN कर सकते हैं। कुल दो सौ निन्यानवे रुपए, जिसकी कीमत एक शर्ट की कीमत से भी कम है। अगर आप चाहें एक पिज्जा की कीमत से भी कम है, एक आपकी गर्लफ्रेंड की ट्रिप से भी कम है। अगर आप लोग अपनी लाइफ बनाना चाहते हैं तो अपने करियर को इंपॉर्टेंस देना शुरू कर दीजिए। एक प्राइमरी का बच्चा भी छह सौ सात सौ रुपए फीस देता है और आप लोग लाखों रुपए खर्च करते हैं बीटेक के अंदर, डिप्लोमा के अंदर, लेकिन जब सिलेक्शन की बारी आती है तब आप खर्च नहीं करना चाहते। अरे उन्होंने लाख रुपए लिए, आपको जॉब क्या दिलवाई, दस हजार रुपए की अप्रेंटिसशिप। लाखों रुपए खर्च किए उन्होंने, जॉब क्या दिलवाई, बीस हजार रुपए की जॉब नोएडा में, जहां बारह हजार रुपए का रूम रेंट है और खाना है, क्या बच्चों को खिलाओगे, क्या बचाओगे। और यहां पे आपको साठ सत्तर हजार रुपए की सैलरी मिल रही है, जिसके लिए आपको पूरी डेडिकेटेड स्टडी, सारी प्लान, सारी Strategy मिल रही है, तो वो दो सौ निन्यानवे रुपए भी आप लोगों को ज्यादा लगते हैं। तो आप अपनी लाइफ के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, इस चीज को एक्सेप्ट करिए और जिंदगी भर आप ऐसे ही करते रहेंगे, देख लेना, और बहुत ही ज्यादा दिक्कतें आप लोगों के सामने आएंगी इन फ्यूचर। ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर आ, मिलने वाली है कि टेस्ट सीरीज में मार्क्स को कैसे इंप्रूव करना है, best revision, smart strategy plan, exam oriented approach क्या होनी चाहिए, फालतू नहीं पढ़ना है, और एग्जाम टाइम को कैसे मैनेज करना है, अपनी लिमिट्स को कैसे मैनेज करना है। ऐसा होता है कई बार चार चार सौ क्वेश्चंस लगाते रहते हैं, तो अपनी लिमिट्स को कैसे मैनेज करना है, वो सारी चीजें, सिली mistakes को कैसे कम करना है, कम पढ़कर ज्यादा स्कोर कैसे करना है, इन सारी चीजों पे हम लोग बात करने वाले हैं। बेहतरीन तरीके से आप लोगों को एक से एक बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड कराया जाएगा। तो अभी भी देर नहीं हुई है, अगर आप पीछे रह गए तो आप ये समझिए कि आपको एक टारगेट की वैल्यू, ये जो टारगेट है ना, देखिए मैं आपको दिखाता हूं, ये टारगेट गया है, इस एक टारगेट की वैल्यू, ये सारा कंटेंट आप लोगों को इसके अंदर मिलने वाला है, इतनी सारी टेस्ट सीरीज मिलने वाली है, ये सारी की सारी चीजें हम लोग प्रोवाइड कराएंगे, हैंड रिटन नोट्स भी पढ़ाएंगे, इसके अंदर आपको हम हैंड रिटन नोट्स भी कवर कराएंगे। फिलहाल आप यहां देखिए, उन पॉइंट्स पे भी बात करूंगा। ये है आपका TARGETDAY1 जो कल से ही स्टार्ट हुआ है। एक टारगेट जो है अपने अंदर पांच से सात नंबर समाये हुए हैं। अगर आपने एक टारगेट अचीव किया, इसका मतलब है कि आपने अपने five to six marks, seven marks sure कर लिए। वही है रेशियो, अगर आप ALP का एग्जाम दे रहे हो तो पांच मार्क्स श्योर कर लिए, और अगर आप technician का एग्जाम दे रहे हो तो सात मार्क्स मिनिमम आपने श्योर कर लिए। अगर एक भी टारगेट, ये देखिए करंट जीके का टारगेट है जो आपको तीन, अगले तीन दिन के अंदर कंप्लीट करना है, सिर्फ इतना सा। और इसके बाद ये साइंस का टारगेट है, ये वाला अचीव करना है। और आप सोच रहे होंगे इसका कंटेंट कहां मिलेगा, वीडियो कहां मिलेगी, तो वो सारी हम प्रोवाइड कराते हैं, आपको इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। ये वाला कंटेंट, फिर इसके अलावा मैथ्स में ये वाली चीजें हमें कवर करनी है, ये हमारा मैथ्स का है। इसी अलावा रीजनिंग में हमें ये कवर करना है, number series, missing number, coding decoding का ओनली बेसिक्स। इस तरीके से एक टारगेट आपको पांच से सात मार्क्स श्योर करा देगा। तो आप टारगेट मत देखिए, आप ये देखिए सिलेबस तो मैं देख रहा हूं अपना पूरी तरीके से, आप सिर्फ ये देखिए कि मैं पांच से सात नंबर श्योर कर रहा हूं तीन दिन के अंदर। आप अपने जी जान लगा के सिर्फ टारगेट्स को अचीव करिए, बाकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हम पे छोड़ दीजिए। हमने पूरा सिलेबस देखा हुआ है, ये सारा का सारा सिलेबस हमारी नजर में है, हम उस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही टारगेट्स बनाते हैं। तो पूरी आज से नहीं, बहुत सारे बच्चे, और देखो नीचे SELECTIONS भी देख लो, लो ये बच्चों ने जो SELECTIONS लिए हैं ये ऐसे ही नहीं लिए हैं, लो नीचे होगा देखो SELECTIONS भी, मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। ये ऐसे ही नहीं है, इन लोगों ने जब शिद्दत से मेहनत की है तभी तो इन लोगों के SELECTIONS में। ये देख लो, लो पढ़ लेना, स्क्रीनशॉट ले लो इनके, ये तो कुछ एग्जांपल्स दिए, सिर्फ कुछ स्क्रीनशॉट ले लेना, पढ़ लेना, देख लो। ये ये बच्चे हैं आप लोगों के बीच के ही जो ग्रुप डी 2022 में सेलेक्ट हुए हैं। सिर्फ 25 डेज का CRASH COURSE उस टाइम पे स्टार्ट हुआ था, उससे इतने रिजल्ट्स आप लोगों के मिल सकते हैं, तो आगे क्या हो सकता है आप सोच के देखिए। अगर आप लोगों ने मेहनत की तो निश्चित तौर से आप बहुत अच्छे परिणाम के साथ अपने रिजल्ट्स को देंगे, ये बात ध्यान रखिए। लेकिन आप लोग गलतियां करते रहिए, निश्चित तौर से गलतियां तो आप लोगों को करनी ही है, और पूरी जिंदगी रोते रहिए कि आप भैया मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। तो पहले टॉपिक पे बात हो गई, दूसरे पे हो गई, तीसरा हमेशा फ्री के कंटेंट पे पड़े रहना और अपने कीमती समय को बर्बाद करना। फ्री में चीजें तो जरूर मिल जाएंगी, लेकिन अभी बच्चे कह रहे हैं कि भैया यूट्यूब पे टारगेट आ तो रहा है। अबे यूट्यूब पे सिर्फ टारगेट वीडियो आ रही है, उसका जो कंटेंट है कि कौन सी चीज कहां से कवर करनी है, कौन सी वीडियो से ये चीज करनी है, उसकी जो टेस्ट सीरीज है क्या वो तेरे को मिल रही है? नहीं मिल रही ना। तो कहीं ना कहीं जिस बच्चे को ये चीज मिल रही है उसको और एक्स्ट्रा फायदा होगा ना, तुम्हें निश्चित तौर से टारगेट से फायदा होगा फ्री के भी। लेकिन जिनको और एक्स्ट्रा चीजें मिल रही हैं, चैप्टर वाइज एनसीईआरटी के सारे टेस्ट मिल रहे हैं, इसके अलावा लेटेस्ट पैटर्न बेस्ड आपको टीसीएस के जो अभी इस टाइम पे प्रैक्टिस की सबसे ज्यादा नीड होती है, तो मैथ्स की प्रैक्टिस अलग, रीजनिंग की प्रैक्टिस अलग, साइंस की प्रैक्टिस अलग, लेटेस्ट पैटर्न पे फुल टेस्ट अलग। जब वो इतनी सारी चीजें करेंगे और कंटिन्यूअस ग्रुप में जो मोटिवेशन जाता रहता है, वो सारी की सारी चीजें आपको पीडीएफ में नोट्स, जब सारी की सारी चीजें एक जगह मिलेंगी, एनसीईआरटी की मार्किंग, करंट अफेयर्स की मार्किंग, ये देख लीजिए आप, ये एनसीईआरटी की मार्किंग, ये ये एनसीईआरटी की मार्किंग आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाती है। ये देख रहे हैं आप, ये पूरी की पूरी एनसीईआरटी की मार्किंग हम लोग प्रोवाइड करवाते हैं। ये और तो और एनसीईआरटी छोड़िए, ये है करंट अफेयर्स, चाहे वो इंग्लिश में हो या हिंदी में हो, ये सब हम मार्क करके देते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है। तो क्या भाई ये तेरे को मिलेगा जो तू कह रहा है कि मैं तो फ्री में टारगेट कंप्लीट कर रहा हूं? करो निश्चित तौर से दो सौ निन्यानवे रुपए बचा के और उससे महल बना लेना, पता चल जाएगा जब Selection नहीं होगा तो आपको पता चलेगा। नेक्स्ट है, ये लास्ट टाइम है, यही आपका बेड़ा पार लगवा सकता है, बाकी आपका मन है। कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने की बजाय एक एक चैप्टर के चार चार सौ क्वेश्चंस लगाना, ये सबसे बड़ी गलती है। लास्ट टाइम पे अगर आप एक एक चैप्टर के पांच पांच सौ क्वेश्चंस, और बहुत सारे टीचर्स भी बीस बीस वीडियो में एक एक चैप्टर को करा रहे हैं। आपने कोर्स ले लिया होगा, फाउंडेशन कोर्स, ये कोर्स, वो कोर्स, उसके अंदर एक चैप्टर तीस लेक्चर्स में कवर हो रखा है, चालीस लेक्चर में कवर हो रखा है। क्या आप उसके नोट्स भी रिवाइज कर पाएंगे? क्या आपके पास इतना टाइम है? तो ऐसी चीजें करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि हमारे एग्जाम को उतनी नीड नहीं है। टेक्निकल एग्जाम्स हैं, ALP का भी, जेई का भी, technician का भी। technician में साइंस का लेवल बहुत अच्छा रहेगा, वो मैं बताऊंगा कैसा आएगा। टीचर्स के द्वारा हो गया है। एनसीईआरटी जैसी मोस्ट इंपोर्टेंट बुक्स को छोड़कर फालतू की किताबों पर ज्यादा ध्यान देना। अब आप बताइए, आप गलती नहीं कर रहे हैं? रेलवे कहता है कि मैं एनसीईआरटी से पूछूंगा, उसने अपने सिलेबस में लाइन लिख के दी है, लेकिन हम क्या पढ़ रहे हैं, एनसीईआरटी छोड़ दी, बाकी दुनिया की हर किताब पढ़ रहे हैं और हम कह रहे हैं ये एनसीईआरटी बेस्ड है। अबे बेस्ड से क्या मतलब है? मुझे ऐश्वर्या राय, उसने कहा कि एग्जाम में ऐश्वर्या राय आएगी तो ऐश्वर्या राय बेस्ड नहीं देखनी है, मुझे ऐश्वर्या राय ही देखनी है। इसी तरीके से अगर उसने ये कहा है कि एनसीईआरटी, तो आपको एनसीईआरटी ही पढ़नी है। और ये रही आपकी एनसीईआरटी, ये है देखो ये एनसीईआरटी, ये नाइन्थ की है, इसकी हालत देख सकते हो आप। ये इतनी पढ़ाई गई है और इतनी पढ़ी गई है, चाहे वो बायो हो चाहे वो रीजनिंग हो, आप देखेंगे कि सारे के सारे क्वेश्चंस इसी से आप लोगों को देखने को मिलते हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं, सारे के सारे क्वेश्चंस, चाहे वो फिजिक्स हो चाहे वो केमिस्ट्री हो। तो आपको ये मार्किंग प्रोवाइड करवाई जाती है। जो अभी रो रहे हैं ना, इस कोर्स की वैल्यू सच में तो हजार रुपए से भी ऊपर की है, लेकिन आप लोगों को इस टाइम पे बेनिफिट हो सके इसलिए इतने कम में दिया है। नेक्स्ट है, सही कंटेंट का ज्ञान ना हो रहा और इधर उधर टाइम वेस्ट करते रहना। बहुत सारे नए स्टूडेंट हैं, वो तो बेचारे स्टार्टिंग में इधर उधर भटकते रह जाते हैं। किसी ने कह दिया बायो पढ़ लो तो वो बायो पढ़ लेते हैं, किसी ने कह दिया ज्योग्राफी भी आएगी तो ज्योग्राफी भी, मतलब उनको पता ही नहीं है कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो अगर आप इस कोर्स के अंदर ज्वाइन होते हैं तो आपको ये सारी की सारी टेंशन खत्म हो जाएंगी, क्योंकि बेस्ट से बेस्ट कंटेंट और कौन सी चीज कहां से करनी है वो सारी की सारी टेंशन हमारी होती है। और दिन रात आपको मोटिवेट करना किस तरीके से, मैं कह रहा हूं अगर आपने टारगेट्स फॉलो कर लिए, मैं गारंटी देता हूं आप लोगों को, गारंटी, एक भी बच्चा ऐसा नहीं होगा जो आठ से दस घंटे ना पढ़े। टारगेट फॉलो करने का मतलब ही है कि आपने आठ से दस घंटे पढ़ना स्टार्ट कर दिया है। इसके बाद बात कर लेते हैं अपनी पढ़ाई, अपने करियर को वैल्यू ना देना एवं अपनी पढ़ाई में अपना हंड्रेड परसेंट ना देना। वैल्यू ना देना तो मैंने बता दिया कि आप लोग अपनी पढ़ाई को, अपनी नौकरी को, अपने करियर को दो सौ निन्यानवे रुपए से भी कम आंकते हो, इसलिए आपके लिए इस चीज की तो वैल्यू है नहीं, मैंने समझा दिया। दूसरी चीज है अपना हंड्रेड परसेंट ना देना। आप टारगेट अचीव कर रहे हो लेकिन आपने हंड्रेड परसेंट नहीं दिया। हमेशा अपने आप से रात को सोते समय एक सवाल जरूर पूछा करो कि भाई क्या तूने उतनी मेहनत की है जितनी तू कर सकता था आज? अगर मन से जवाब आ जाए कि हाँ सच में आज तूने उतनी मेहनत की जितनी तू कर सकता था, तब आप सही राइट पाथ पे चल रहे हैं, आप Selection ले लेंगे। अगर आपके मन से ये आंसर आए कि नहीं भाई तू इससे ज्यादा कर सकता था लेकिन तूने नहीं किया, तब फिर अगले दिन उठो और उस चीज को जो आपके रात मन ने कहा था कि नहीं तूने नहीं किया, उसको पूरा करो, जिससे कि रात को अच्छी नींद आ सके। और ये 45 दिन आपकी जिंदगी को चेंज कर देंगे। एक टारगेट कंप्लीट करो, अपने 5 से 7 मार्क्स श्योर करो, फिर दूसरा करो, आप 10 से 15 मार्क्स श्योर हो जाएंगे। इस तरीके से अपने टारगेट्स को अचीव करते जाइए। टारगेट नहीं, मार्क्स श्योर कर रहे हो आप, गारंटेड इन टारगेट्स को अच्छे से कर लो, आपके मार्क्स श्योर हैं एग्जाम में। अपनी पढ़ाई, अपने करियर को वैल्यू ना देना, एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना है और स्मार्ट अप्रोच का पता ना होना, एग्जाम से पहले रेगुलरिटी को मेंटेन ना कर पाना। देखो, आपको यही नहीं पता है कि एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना है, आप कुछ बेवकूफ हैं। भैया पेपर देने गया था, मैं तो लास्ट तक पहुंच ही नहीं पाया, मैंने तो 60 ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करे। तू पहुंच क्यों नहीं पाया, उसके पीछे पता है तुझे क्या रीजन था? क्योंकि तुम्हारे पास एक Strategy नहीं थी, तुम्हें यह नहीं पता था कि पेपर को कैसे फॉलो करना होता है। अगर तू तुझे पेपर अटेम्प्ट करना आता तो लास्ट तक तू जरूर चला जाता। क्यों? क्योंकि तू जो स्टार्टिंग में डिफिकल्ट क्वेश्चन की वजह से रुक गया, अपने ईगो पे तूने ले लिया कि ये तो मैं करूंगा ही, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चंस एग्जामिनर खुद से डालते हैं इस टाइप के कि आप लोग उन पे अटक जाओ, और जब बच्चा वहां पे अटक जाता है, जैसे अटक गया बच्चा, तो आप समझिए कि उसने अपना टाइम गंवा दिया और एग्जामिनर यही तो चाहता था। तभी आप लोगों के आंसर की में कई बार क्वेश्चंस गलत आते हैं, ऑप्शंस गलत आते हैं, कोई ऑप्शन नहीं होता, और जो स्मार्ट बच्चे हैं उसे छोड़ के आगे निकलते हैं और लास्ट तक पेपर देख लेते हैं। आप पाएंगे कि बच्चा जब पेपर देके आता है, बाद में देखता है आंसर की आती है, अरे यार मेरे लास्ट के 15 क्वेश्चन छूट गए थे, तो इसमें तो 8 क्वेश्चन मुझे आते थे और मेरा 2 नंबर से सिलेक्शन रुका है, सिर्फ 2 नंबर से, और मेरे को 8 क्वेश्चन आते थे, तो मेरा तो सिलेक्शन श्योर था अगर मैं पूरा पेपर अटेम्प्ट कर लेता तो। लेकिन तेरे को पेपर अटेम्प्ट करना आता होता था ना। ये सारी की सारी चीजें कि कैसे पेपर अटेम्प्ट करना है, क्या स्मार्ट अप्रोचेस अपनानी है, ये सारी की सारी चीजें मैं आप लोगों को इस CRASH COURSE के अंदर करवाता हूं, जिससे कि एक बच्चा पूरी तरीके से एग्जाम में फुल्ली कॉन्फिडेंट होकर जाए। इसका पार्ट 2 भी मैं आप लोगों को लेकर आऊंगा। अगर इस वीडियो पे आप लोगों ने 4000 लाइक्स का टारगेट पूरा कर दिया, आप लोगों ने अगर इस वीडियो पे 4000 लाइक्स कंप्लीट कर दिए, तो इसका नेक्स्ट पार्ट 100% आने वाला है। आप लोग रेडी रहिएगा बेहतरीन तरीके से। और अगर आप यूट्यूब पे या कहीं भी जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, जबकि मैं तो कहूंगा कि आप 299 रुपए का लालच बिल्कुल ना करें और अपनी पढ़ाई को स्टार्ट करें बेहतरीन कंटेंट के साथ। आज से क्लासेस स्टार्ट हो रखी हैं, रात से, कल रात से स्टार्ट हो गई हैं। अगर आप पीछे रह गए तो फिर पकड़ना मुश्किल हो जाएगा, और जो साथ चलने का मजा है ना, जो साथ साथ तैयारी का मजा है, वो आप लोगों को ऐसे नहीं मिलेगा, क्योंकि पीछे छूट जाते हैं तो फिर एक बार पीछे छूट गए तो आप लोग सोचते हैं कि चलो अब तो छोड़ो, क्या करना है। तो साथ साथ चलने की कोशिश करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर।